हाय एवरीवन, आज हम करेंगे Bengal School की एक और बहुत खूबसूरत painting Radhika. सबसे पहले जैसे मैं कहती हूँ, again the 6 points. Title of the painting is Radhika, artist M A R Chugtai, Mohammad Abdul Rahman Chughtai. Technique जो है tempera and wash, medium water colour on paper, period Bengal School, courtesy National Gallery of Modern Art, New Delhi. इसका भी सब्जेक्ट मैटर सबसे पहले हम डिस्कस करें तो ये एक अट्रैक्टिव Indian girl Radhika की painting है जिसको बहुत ही डेलिकेटली प्रोफाइल में बनाया गया है। ये सब्जेक्ट Hindu mythology पर बेस्ड है। Now comes to the description. ये मोहम्मद अब्दुल रहमान की सबसे खूबसूरत painting है। अब इसको ध्यान से देखें कि इसमें Radhika जो कि एक शर्मीले स्वभाव की दिखाई गई है, आप उसके पोस्चर से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, उसके मन के भावों को, उन एक्सप्रेशंस को बहुत क्रिएटिवली दिखाया है। इस लेडी फिगर को प्रोफाइल में बनाया है, मतलब साइड पोज आप देख पा रहे होंगे। अब अगर फीचर्स की बात करें, फेशियल एक्सप्रेशंस की बात करें तो हाफ ओपन आईज, मतलब आधी खुली हुई या आप कहें झुकी हुई आंखें उस तरह से बनाई गई हैं। शार्प आईब्रोज हैं, खूबसूरत चेहरा और प्रेम के भाव साफ दिखाई दे रहे हैं फेस पे। झुकी हुई गर्दन है, लंबे बाल बनाए गए हैं। अब आगे देखें तो दोनों हाथों में लोटस फ्लावर पकड़े हुए हैं। राइट हैंड में जो लोटस है उसका हाथ वो नीचे की तरफ, पीछे की तरफ मुड़ा हुआ है और उस पर एक हनी बी दिखाई गई है। ये जो हनी बी है ना बेटा, इस the, it's a symbolic of Krishna. ये श्री कृष्ण की उपस्थिति, मतलब उनकी प्रेजेंस को दर्शाती है, ऐसा माना जाता है। दूसरे हाथ में जो लोटस फ्लावर है वो चेहरे से लगा हुआ है, वो कोमलता, एक डेलिकेसी है ओवरऑल फिगर में। आप देखें ना उस पोस्चर में जिस तरह से उसने वो फूल को भी चेहरे से लगाया हुआ है, सो वो एक बहुत डेलिकेट फिगर की तरह इसको बनाया गया है। बहुत ही ग्रेसफुल बनी है। She is wearing lots of ornaments, जिसमें मोतियों की माला, बैंगल्स, रिंग्स हैं, to enhance the beauty of the painting. अब आए कॉस्ट्यूम्स पे, तो कॉस्ट्यूम की बात करें तो टिपिकल इंडियन स्टाइल में कपड़े पहने हैं। She is looking very attractive in red blouse, purple lehenga and yellow odhni. एक एक फोल्ड सिल्वर क्लियर है। और ये जैसे पर्पल लहंगा की मैं बात कर रही हूँ, तो अगर जैसे सिलवटे हैं या फोल्ड्स हैं वो डार्क कलर्स में बनाए गए हैं। पीछे आप देखें तो एक कॉर्नर में इस तरफ डेकोरेटिव लैंप है जिसका धुआं ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाया है। और अगर आप ध्यान से देखें तो पीछे से ये जो लैंप की रोशनी आ रही है ना, उसकी चमक आधी फिगर पर पड़ रही है। ये ध्यान से देखिएगा, ये जो ग्लो दिख रहा है आपको फिगर में।
जिससे ये जो फॉर्म है ना वो और भी डिवाइन लग रही है। कलर्स ब्राइट हैं, ओवरऑल टोनल, टोनल ग्रेडेशन दिखाई देता है। जैसे, अ, टोनल ग्रेडेशन हुआ कि आप बैकग्राउंड ही देखें, जैसे सेंटर में देखें येलो है, फिर ऑरेंज है, एंड देन कॉर्नर्स, मतलब ऊपर और नीचे अगर हम टॉप एंड बॉटम देखें तो ब्राउन्स में मर्ज होता हुआ कलर है। तो इस तरह ग्रेडेशन में जाता हुआ रंग दिखाया गया है। इस painting में साइड में जो रखा हुआ लैम्प है, अ, और जो ओवरऑल स्टाइल है इस painting का वो मुगल रॉयल्टी से इन्फ्लुएंस्ड है। एंड, uh, हम कह सकते हैं कि whole figure reveals the delicate and intricate craftsmanship of the artist. मतलब इस, अ, m a r chugtai की ये बहुत खूबसूरत painting है और जिस पर्पस से या जो थीम इन्होंने बनाया है ये उसमें पूरी तरह सक्सेसफुल हुए हैं। उस तरह की डेलिकेसी, उस तरह की कोमलता उस फिगर में दिखाने के, उसी हिसाब से, अ, फेशियल एक्सप्रेशंस हैं और उसी हिसाब से इन्वायरमेंट है। और डेफिनेटली ये painting, अ, वॉश टेक्निक में बना है तो कलर में वो सूदिंगनेस तो है ही है। So this is all about the Radhika.